करना करती हूं हमारे भारत देश की और अधी जब बहुत बड़े सपने देखते हैं तो उन्हें वो होसला नहीं मिलता है जिससे वो अपनी उडान भर सके मैं भगवार की बहुत शुकू गुजालू और अब सभी का बहुत शुकू गुजालू कि आपने मेरे इशायरी पढ़ने के इस सपने को पुरा करने में मेरा साथ दे मैं खास्तोर से शुक्रियादा करना चाहूं कि नीवारी सली साहब जी की अलपर होस्के साहब जी की और मुकीमबाद साहब जी की जिन्हों ने जिन्हों ने मुझे इस बंच के काबिल समझा, यह मेरे लिए बहुत ही खुश्ट सीवी की बात है कि मैं आज इतने बड़े शायरों के बीच अपना कलाम पेश करने जा रहे हैं। आरिश साइपी साब जी और मैं अक्राम से मेरी बुलाका पहले भी हूँ चुक्रिया और टाइन लोगों से मेरी बुलाका यहाँ पर हुई है बहुत अच्छा लना और बहुत अपनाईयन महसुस है। इससे भी खुशी की बात मेरे लिए यह है कि मैं अपने बसबका लाइन शहर के अपने लोगों के बीच अपना कलाम पड़ने जा रहे है। उम्मीद है कि आप सब आपके शहर की इस बेटी को अपनाएंगे और मेरी गज्जों को पे हिसाब प्यादें। इस दुनिया की सबसे मामान प्रेम राथा है रादे कृष्ट की तो सबसे पहला किसना उन पर। उसके आहट उसके आहट बंजर को जलतल और रादे को हल चलती। मुरली की दुन सुनकर मूरत की आखे हर तकी है। इस पहाड के उस पार धनी जंगलों के बीच के पुरानी सी इत मंदिर में। दिया जलाने जा रही हूँ। बड़े दिनों पार भगबार में मेरी पूरी मन अद्गी है। कजल के चंदशा बहुत बहुत शुक्रिया। कजल के चंदशा आपके खित्मत में पेश है। सुनिएगा। दौलते दर्द अताकर दौलते दर्द अताकर दिलेशर की जीनत ले गए। अब चहरे पर पहले जैसी रावनत नहीं रहे। खुदा गवा है, तेरे बगेर हमने एक लंगा न गुजार सके। खुदा गवा है, तेरे बगेर हमने एक लंगा न गुजार सके। मेरी जानो दिल तुझे इस बार की भनत नहीं रहे। याद, हालात, आस, एहसास, सब वैसे के वैसे हैं लेकिं तुझे पाने की पहरी सी हस्रत नहीं लगी साथ, कुछ नहोने की अब आदत से हो चुकी है, गुजरते हुए लोगों से कोई चाहत नहीं है माते पर रुस्वाई की शिकन लिए खुमना हमारी पहचांसी हो गई है उपरवाने के अब हमे आज़ाने की तबियत नहीं रही बड़ते हुए समाने से वास्तान ना के बराभर रखते हैं अब खुज से भी कोई खाष नहीं है क्या वाँ बहुत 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 कोई पूछ लिया होता तो शायद बता सकते थे यकीन न करने पर निष्टे तूरते नहीं कोई फिर से यकीन दिला भी सकते थे हमने ना कहा पर तुम तो कह सकते थे जाने से पहले एक मुलाकात की जिक्र भी तो कर सकते थे बहुत बहुत शुक्रिया तुम तो हर महफिलों के शान बने पिरते हो एक शामे रस्म मेरे नाम भी तो कर सकते थे साहिलों के तलाश में साहिलों के तलाश में अक्सर अपने पीचे छूट जाते हैं कोई सफर कर किसी के साथ भी तो कर सकते थे अपने ही अपनों का खून बहा कर तारीक लिखते रहे कोई बगे ता जो तक्त भी खुशाली ला सकते थे कोई बगे ता जो तक्त भी खुशाली ला सकते थे तल्ख लहजे से पेश आते हैं हर कोई तल्ख लहजे से पेश आते हैं हर कोई सल्ख लहजे से पेश आते हैं हर कोई सब अना के जंजीरों से जपड़े थे कोई साथी को भी अपना सकते थे कोई साथी को भी अपना सकते थे रंजों गम में शिकायट करते रहे जिस परवर्दिगार से रंजों गम में शिकायट करते में इस परवर्दिगार से खुश्यों में उसका शुक्रियादा भी तो लेन सकते थे कौंसी सास आंक्री हो निराली किसे पटार कांसी सांस आखरी को निराली सब को अपने पन से गले भी लगा सकते थे मखतरमा नजम निराली साहिबा को मुसुपा ने अपना कलाव पेश पिला हाजरीं बस्म गुल्शन उर्दुवा तब जिसके सदर मुकीम पाक साहब है और अन्मर भोस्गे साहब जुबाइर भाई इन तमाम लोगों की ये कोशिशे रहा करती हैं फर दुशायरे में कि बस्मकल्यान के जो नए कहने वाले हैं जो नए चेहरे